हिंदुस्टान में 1996 से नेट्रोक मार्केटिंग के सुरुवात होई है विदेशों में अमेरिका जर्मने जापान कनाड़ा में इस काम के सुरुवात सेकड़ों साले पहले हुई वहाँ पे बहुत बढ़िया चल रहा है मला सो से भी जादा साल हो गए आज भी विदेशों के अंदर कोई नेट्ट्रोक मार्केटिंग करता है तो उस आधिमी को IS IPS एक राजनिता की तरह एक इज़्जत और रेस्पेक्टेड नजरों से देखा जाता है समाज के अंदर लेकिन हिंदूस्तान के अंदर हमारे समाज में, हमारे परिवार में, हमारे गाहूं में, हमारे स्टेट में, हमारे टिस्टिक में जब कोई आदमी नेट्वर्क मार्केटिंग करता है और आप किसी के पास प्लान लेके जाते हैं और किसी को यह बता दे हैं कि आपका बेटा 18 साल का हो गया आप 16,000 रुपे का प्रोड़क्ट लो और हमारे साथ जोईन कराओ तो मम्मी पापा क्या करते हैं कि बेटा हम इसको गलत रास्ते पर नहीं डालेंगे सवाल देखिए समझो दुनिया की सबसे सांदार इंड़स्ट्री होने के बाद एक माबाप अपने बच्चे को चपड़ासी की नोकरी लगाने के लिए अपना प्लोट बेज देता है अपनी भैस बेज देता है अपना जवेलरी बेज देता है अपनी एब भी तुड़वा लेता है लेकिन एक बच्चे को अपना करोड़पती बनाने के लिए डाइमंड बनाने के लिए 16,000 रुपे देने के अंदर वो डरता है आप मुझे बताईए ऐसा है या नहीं देखिए है तो सच बोलो नहीं है तो भी बोलो ऐसा है या नहीं है अब आप समझ रहां दुनिया की इतनी बड़ी आ इंडस्ट्री जान लोग काम्याब हो रहें आपने लोगों को करोड़पती बनते वह देखा फिर एक माबाप अपने बच्चे को चपड़ा सी बनाना पसंद कर रहा है रीसुवत देके दो लाग रुपे, सोला अजार रुपे देके करोड़पती बनाना चाहता कारण क्या है इसी कारण को समझ ना अच बस हिंदुस्ट्रान में जब इस काम की शुरुवात होई तो लोगों ने लोगों को लूटा यह समझो लोगों ने लोगों के साथ गलत änता रुपा मेरे बाई यहाँ तो लोग छाच के पूंके वे हैं क्या पूंके पिए दूदि का तो दूर की बात है छाच से फूंके वे बैटे हैं आपको सब जगे मिलेंगे कोई छे महीने टाई बदलता है, कोई दस महीने में टाई बदलता है, कोई एक साल में टाई बदलता है, कोई दो साल नेट्रोक मार्गेटिंग करता है, छे महीने रिटायर्मेंट हो जाता है, फिर करता है, फिर नहीं करता है, ऐसा हो ना, इस से और जनता के हिंदुस्टान के इसी दुख को देखते हुए हमारी कम्पनी के M.D. and CEO हम सब के भाग्य विदाता आज जिनका नाम लेते हुए रोंग टे कड़े होते हैं जिनका नाम लेते हुए प्राव पिल होता है कि हमारी कम्पनी के रचियता मिश्य संजी उसन ने 9-9-2014 को एक भीड़ा उटाया कि मैं एक ऐसी कम्पनी के शुरुआत करूँगा जहां पे लोग अपने बच्चों को उस कम्पनी में शुरुआत करवाते हुए उस काम में जब काम करवाएंगे तो माबाप भी खुश रहेंगे बच्चे भी खुश रहेंगे परिवार के लोग भी खुश रहेंगे और तम चाके इस कम्पनी के शुरुआत हुई 9 November 2014 को अब आप पुछो कि कैसे इसमें होगा आप से मुझे एक्ची बताईए आज तक आपने आईपोन खरीदा जिसके पास है उसकी बात करूँगा खरीदा सैंसंग खरीदा ओपो खरीदा आपने होंडा की कार खरीदी मारूती खरीदी आपने LG का वीडियो कौन का AC खरीदा आप मुझे आज तक बताईए का किसी दुकान वाले को गाली दी कि मेरे को लूट लिया इसने क्योंकि वह मोबाइल आपकी जरुत था सब बात को समझना मोबाइल आपकी जरुत था आपने दुकान वाले को जरुत की चीज के पैसे दिये और आप उसकी जरुत पैदा मत करो जो प्रोडेक्ट उनको दे रहे हो आज मुझे बताईए अरिवेद के जो हमारे चितने भी प्रोडेक्ट है यह हिंदुस्चान के घर-घर की जरुत है या नहीं है हम जरुत पैदा कर रहे हैं या पहले से ही जरुत है इसका मलब जरुत पै रहा हूं जिसकी उसको जर्रोत है अब तीन नमर पे आज तक नेट्वर्क मार्केटिंग में प्रोड़क्ट तो बेचे गे लेकर नकली प्रोड़क्ट बेचे गे दस अज़ार रुपए लिया गया पान सो साथ सो रुपए का आइटम दिया गया आप मुझे सिदा बताइए माँ आपका सच्छा दोस्त हूं माँ आपका रिश्टिदार हूं और मैंने आपसे दस अज़ार रुपए लेकर आपको अमीर और करोडोपती बनाने के नम पे आप जब आप पैसे वाले नहीं बनते हैं तो मेरे खिलाब नगेटिव होंगे की नहीं होंगे हमारे यहां पे क्या हुआ कि हमने लोगों को वो प्रोडेक्ट दिये जो उसकी जरुत थी और जैसे उसकी जरुत पुरी हुई तो उसकी कीमत पसूल होगे जिसको गुठने का दरदर डोक्टर ने बताया कि ढ़ाई लाग रुपे लगेंगे अगर मेरे ढ़ाई लाग रुपे बचा के मैंने उसके पंदरा बीस हजार में गुठने ठीक होगे तो बताईए पैसे लगवाए या पैसे बचाए यह ओटो डोग उसके घर में उसकी आज से पहले ज़रो थी मैं तो माद्यम बना AWPL के माद्यम से उसके घर पे प्रोडेक्ट पहुंचाने के लिए इसलिए नो नावंबर दोजार चोदा से लेकर आज दोजार बाईस तेईस तक हिंदूस्तान Network Marketing का नकसा बदला जो लोग से चिरते थे वो महबत करने लगे जो लोग से बात नहीं किया आग्ते थे आज इसलिए से लोगों को लोग भगवान कि तरह पूँचते है क्योंकि हमारे प्रोडेक्ट में दम है और आपको काम करना है है अगर कोई पार्क में भुड़ा आदमी है विचारा सतर्जाल का हो गया चल नहीं पा रहा है आपके हातों से उसके पास में प्रोडेक्ट चला गया और वो दोनों पैरों पे ठीक से चलना लग गया मुझे बताइए दूआ देगा कि नहीं दूआ देगा अब आप सोचो व मर मर के जी रहा है उसको आपने डाइबोडों को थंडर भास दिया और वो ठीक हो गया तो मुझे बताइए ये कुशी का काम है या गलती का काम है ये काम अगर किसी को मुका मिले तो ये काम करना चाहिए के नहीं करना चाहिए